दोस्तों, वीडियो पूरा देखा जिससे आपको De-Assemble का पूरा प्रोसेस अच्छे से मालूम पड़े। ये 40 के वी का Distribution Transformer है जो कि जल चुका है ओवरलोड कंडीशन से या फिर ऑयल कम होने की वजह से। Transformer को De-Assemble करना बहुत ही मुश्किल होता है। नई जॉब को बनाना जितना आसान होता है उससे कहीं गुना मुश्किल De-Assemble करना होता है। कई बार कॉइलें इतनी जल जाती है, मेल्ट हो जाती हैं और कॉइल और कोर आपस में अटैच्ड हो जाती है, जिसको निकालना बेहद ही मुश्किल रहता है। अभी अब कोर के अपर सेक्शन को हम निकालेंगे, वो भी बड़े आराम से, कहीं कोई कोर की जो स्ट्रिप्स है वो कहीं बेंड ना हो जाए। अगर बेंड होती है तो वापस लगाने में दिक्कत आएगी, प्लस इसके लॉसेज बढ़ जाएंगे तो आपके Transformer में दिक्कत रहेगी। अगर लॉसेज बढ़ गए तो जॉब पास नहीं होगा। साइड में एक जॉब दिख रहा है आपको, सेम रेटिंग का है, लेकिन उसकी जो एल टी कोर पे जो कॉइल लगी हुई है, एल टी जो कॉइल है आपको दिख रही है, बहुत ही जल चुकी है, मेल्ट हो चुकी है, इसको निकालना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। और सेम जॉब जो आप देख रहे हैं इस पर एच टी जो कॉइल हैं वो जल चुकी हैं। देखिए वायर किस तरह से बिखर चुकी हैं, ये भी ओवरलोडिंग की वजह से है। ओवरलोडिंग की वजह से कुछ कहीं से कोई कॉइल जो है मेल्ट होती है और दूसरी कॉइल से टच हो जाती है या दूसरे सेक्शन से टच हो जाएगी, तो उस वजह से वहाँ पे शॉर्ट सर्किट कंडीशन होगी और जॉब जल जाएगा। अभी इन्होंने जो निकाले थे वो फेज बैरियर थे, दो कॉइल्स के बीच में डाले जाते हैं, जैसे गैप 10 एम एम का लगभग गैप जो है मेंटेन रहे और कॉइल आपस में अटैच ना हो। ये स्पेसर्स और ये निकालने हैं। इसके बाद में कोर के कोर से जो एच टी कॉइल है उसको रिमूव करेंगे। क्या देखिए ऑयल डक्ट निकाली जाती है। ऑयल डक्ट मुख्यतः मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि ऑयल सर्कुलेशन के लिए लगाते हैं, जिससे कि दो कॉइल्स के बीच में ऑयल सर्कुलेशन प्रॉपर हो जाए। अगर ऑयल सर्कुलेशन प्रॉपर रहेगा तो हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए ये डंप हो गई है, एच टी कॉइल जो है डंप हो गई बिना ये, अब ये किसी यूज में नहीं आएंगी। अब ये वापस नया एच टी कॉइल का जो सेक्शन है डाला जाए नहीं डाला जाएगा इनके अंदर। ये देखिए इनकी जो एल टी आपको दिख रही है, ध्यान से देखिए किस तरह से मेल्ट हो गई है। पेपर तो आपको बिल्कुल दिख ही नहीं रहा है इसके अंदर। ये देखिए बुरादा बन गया इनका, डस्ट की तरह है बुरादा बन गया, रेग बन गई है इनकी, राख बन गई है, जल चुका है पूरा का पूरा Transformer का जो एल टी कॉइल है वो। अब इसको निकालने में बहुत मुश्किल आने वाली है, क्योंकि कोर को सेप रखना है और कॉइल को इसको निकालना है नया सेक्शन डालने के लिए।